नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज है संडे और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि संडे को हम करते हैं Q&A सेशन, जिसमें epfo से जुड़े सवालों के जवाब मैं आपको वीडियो के माध्यम से देता हूं। वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर pf से जुड़े आपको कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। और आज की वीडियो का पहला सवाल है कि बिना जॉब छोड़े pf का पैसा निकालने में क्या कोई परेशानी होगी? तो इस सवाल का जवाब यह है कि बिना जॉब छोड़े pf अकाउंट से पैसा निकालने में कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि बिना जॉब छोड़े यानी कि जॉब करते हुए pf अकाउंट से पैसा निकालने की सुविधा खुद ही epfo ने दी है। यानी कि आप जॉब करते हुए एडवांस क्लेम के जरिए अपने pf अकाउंट से पैसा निकाल सकते हैं और इसमें कोई परेशानी नहीं होगी। और आज की वीडियो का अगला सवाल है कि पेंशन का पैसा अगर पचास हजार से ज्यादा है तो उस पैसे को निकालने पर क्या टीडीएस कटेगा? तो इस सवाल का जवाब देने से पहले तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपका pf अमाउंट पचास हजार या उससे ज्यादा है और आपकी सर्विस हिस्ट्री पाँच साल से कम है और ऐसी कंडीशन में अगर आप जॉब छोड़ने के बाद pf अकाउंट का पूरा पैसा निकालते हैं तो आपके पूरे pf अमाउंट पर जो पचास हजार से ज्यादा है उस पूरे अमाउंट पर दस परसेंट का टीडीएस कटेगा। लेकिन यहाँ बात पेंशन के पैसों की है तो यहाँ मैं आपको बता दूं कि पेंशन फंड में चाहे जितना पैसा जमा हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि पेंशन फंड के पैसे को निकालने पर टीडीएस नहीं कटता है। और आज की वीडियो का अगला सवाल है कि चेक पर pf मेंबर्स का नाम प्रिंट नहीं है, क्या उस चेक का फोटो हम pf क्लेम करते समय अपलोड कर सकते हैं? तो इस सवाल का जवाब देने से पहले तो मैं आपको बता दूं कि pf अकाउंट से पैसा निकालने के लिए जब हम online क्लेम करते हैं तब online क्लेम करते समय हमें बैंक अकाउंट की पासबुक या चेक की फोटो को अपलोड करना पड़ता है। अब अगर बात करें इस सवाल के बारे में तो इस सवाल का जवाब यह है कि pf क्लेम करते समय अगर आप चेक का फोटो अपलोड कर रहे हैं और उस चेक पर आपका यानी कि pf मेंबर्स का नाम प्रिंट नहीं है तो आप उस चेक का फोटो अपलोड ना करें, वरना आपका pf क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा। और आज की वीडियो का आखिरी सवाल है, क्या अट्ठावन साल की उम्र के बाद कोई व्यक्ति pf मेंबर्स बन सकता है? तो इस सवाल का जवाब है हाँ, अगर आपकी उम्र अट्ठावन साल या उससे ज्यादा है तब भी आप pf मेंबर्स बन सकते हैं। और ये बात खुद ही epfo ने बताई है कि pf मेंबर्स बनने के लिए उम्र की कोई समय सीमा नहीं है, यानी कि कोई भी एम्प्लॉय किसी भी उम्र में pf मेंबर्स बन सकता है, चाहे उसकी उम्र अट्ठावन साल या उससे ज्यादा ही क्यों ना हो। तो ये थे आज के वीडियो के सवाल और उनके जवाब। जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था कि pf अकाउंट से जुड़े अगर आपके भी कुछ ऐसे ही सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलते रहेगी।